सो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आपको यहाँ पर दो वैकेंसी बताऊंगा, जो आपकी एक वार्डन की और आपकी यहाँ पर है आपकी केयर टेकर की। वार्डन और केयर टेकर और उसके अलावा ग्राम पंचायत सचिव की भर्ती, जो कि आपकी बहुत क्रीमी वैकेंसी और जिसकी वैकेंसी मतलब कम भी और वो जो सैलरी है वो सैलरी बहुत अच्छी खासी होने वाली है यहाँ पे। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको राष्ट्रीय जैन संस्थान में आपके वार्डन और केयर टेकर की बता देता हूँ सबसे पहले, उसके बाद फिर ग्राम पंचायत सचिव की वैकेंसी बताऊंगा। तो यहाँ पर आप सबसे पहले देख सकते हो इसका कुछ इस प्रकार से फॉर्मेट रहेगा। ये फॉर्मेट है, आप देख सकते हो यहाँ पर application for warden of caretaker and contract basis. ये तीन साल के लिए आपको कॉन्ट्रैक्ट बेस पर रहेगा। यदि आप अच्छे से करते हो तो ये आपको आगे भी कंटिन्यू करने को मिल जाएगा। तो ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म है। इस एप्लीकेशन फॉर्म को कहाँ भरना है, कैसे भरना है वो भी बताता हूँ, और कहाँ भेजना है इसको बाय पोस्ट वो भी आपको मैं आगे बताता हूँ। तो ये एप्लीकेशन जो फॉर्म है वो आपको Telegram चैनल पे मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। चलते ऊपर नोटिफिकेशन की ओर। तो नोटिफिकेशन में आप देख सकते हो यहाँ पर ये आपका नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन मैंने Telegram चैनल पर डाल दिया है। इसमें वैकेंसी एक पोस्ट है जिसमें आपकी सैलरी होने वाली है चौवालीस हज़ार छः सौ छिहत्तर रुपये। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कितनी अच्छी खासी आपकी होने वाली है। बिल्कुल आपकी ये मध्य प्रदेश के अंदर है। मध्य प्रदेश में आप देख सकते हो national institute of design Madhya Pradesh, ठीक है। तो ये आपका जो है, हो है वो आपका भोपाल में हो सकता है, ठीक है। फिर आपके बात करें तो आगे आपका यहाँ पे देख सकते हो ग्रुप सी की वैकेंसी होने वाली है। इसमें बैचलर डिग्री मांगी गई है और कंप्यूटर का नॉलेज होना बाकी है। तो ये हो गया। उसके बाद एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस हो तो चल जाएगा। यहाँ पर आपके जो भी वार्डन और केयर टेकर के काम होते हैं वो यहाँ पर दिए गए हैं, जो भी आपको करने हैं तो आप पढ़ सकते हो PDF में। इसके अलावा बात करें तो यहाँ पर आपकी एज लिमिट देख सकते हो। एज लिमिट आपकी तीस से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद देखते हो तो यहाँ पर आपकी जो आ, आपको जो एड्रेस है वो एड्रेस बता देता हूँ कहाँ भेजना है। यहाँ पर आपको एम एस वर्ड चलाना आना चाहिए, एम एस एक्सेल चलाना आना चाहिए, आपको नॉलेज होना चाहिए। स्किल टेस्ट में पैंतालीस मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा, जिसमें आपको एक लेटर और प्रपोजल, रिपोर्ट, नोट मेकिंग ये सब आपको बनाना आना चाहिए। उसके हिसाब से आपका टेस्ट ले आएंगे। यहाँ पर आपका hundred marks descriptive objective question based on notice board syllabus of examination. तो यहाँ पर आपका सिलेबस दिया है, ये आपका सौ नंबर का पेपर होगा, उसमें आप ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर पढ़ के पेपर दे सकते हो। तो ये PDF आप एक बार मैं Telegram चैनल पर दे दूंगा, आप वहाँ से पढ़ लेना ताकि आपको अच्छे से नॉलेज हो जाएगा। एड्रेस आपको मैं बता देता हूँ, एड्रेस आपको कहाँ भेजना है। तो ये आपका एड्रेस है, the administrative officer establish section Madhya Pradesh Bhopal. Bhopal में आपकी सारी ये जो है वैकेंसी वहाँ पे निकली है। तो यहाँ पर आप भेज सकते हो। वार्ड बॉय और केयर टेकर करना चाहते हो तो अच्छे खासी आप यहाँ पर ट्राई कर सकते हो, ठीक है। ये तो हो गया। बात करते हैं ग्राम पंचायत सचिव की। ग्राम पंचायत सचिव का जो नोटिफिकेशन है वो नोटिफिकेशन यहाँ पर आपका निकला है। इसमें आप नोटिफिकेशन में आपका पहले मैं आपको बता देता हूँ, इसमें भी आपका डायरेक्ट इंटरव्यू का है और यहाँ पर आपका फॉर्म देख सकते हो। सबसे पहले ग्राम पंचायत सचिव के पद के लिए आवेदन, यहाँ पर आपको पासपोर्ट साइज फ़ोटो, नाम, पता, date of birth, address, computer योग्यता, जाति, अविवाहित, अविवाहित, ठीक है, पत्राचार का पता, पिन कोड, स्थायी पता, ये सारी चीज़ें आपको भर के इनके साथ डॉक्यूमेंट लगाने हैं।
आगे बता देता हूँ कि आगे आपकी जो भर्ती है वो भर्ती में आपको क्वालिफिकेशन चाहिए, शैक्षणिक योग्यता बारहवीं पास, विश्वविद्यालय अनुदान यूजीसी प्राप्त विश्वविद्यालय से कंप्यूटर डिप्लोमा आपके पास एक साल का होना चाहिए। दो पद है यहाँ पर आपके, नौ बारह तक आप ये फॉर्म भर सकते हो, अंतिम दिनांक है, ठीक है। तो ये आवेदन पत्र कार्यकालीन आवेदन पंचन डाक, ठीक है। उसके अलावा फिर आपकी जो है इसमें इंटरव्यू होगा, डायरेक्ट इंटरव्यू बेस पे आपकी ये वैकेंसी रखी गई है। तो इंटरव्यू में आपको मैं बता देता हूँ कि इंटरव्यू इनने कब रखा है। इंटरव्यू की ऐसी कोई अभी डेट नहीं दी है। जैसे आवेदक का चयन नियमों के अनुसार आपका यहाँ पर आवेदन प्राप्त के पश्चात प्रतिकूल नियम हाई सेकेंडरी में प्राप्त अंकों के आधार पर होगा, आधार पर मेरिट सूची तैयार करी जाएगी। तो ट्वेल्थ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग आपका यहाँ पर होगा। और यहाँ पर आपका पे ग्रेड है वो आपका पे ग्रेड होने वाला है अधिकारी आदेश जारी होने के पश्चात बावन सौ दो हज़ार ग्रेड उन्नीस सौ पे ग्रेड की नियमित दिया जाएगा। उन्नीस सौ पे ग्रेड आपका यहाँ पर होने वाला है, ठीक है। तो ये आपके और परीक्षा अवधि दो वर्ष की परीक्षा अवधि तक आपको दस हज़ार रुपये प्रतिमाह दिया जाएगा। जैसे दो दो वर्ष की परीक्षा खत्म होगी तो आपको उन्नीस सौ पे ग्रेड पे यहाँ पर रख लिया जाएगा। तो बहुत अच्छी वैकेंसी और परमानेंट वैकेंसी है, कॉन्ट्रैक्ट बेस नहीं है। तो यदि आप करना चाहते हो तो ये फॉर्मेट दिया है, इस फॉर्मेट को भर के आप ये भर्ती परीक्षा दे सकते हो। तो यही आपको बताना था। होप्स आपको चीज़ समझ में आ गई होगी। चीज़ समझ में आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने दोस्तों में ज़्यादा ज़्यादा शेयर कर दीजिए। चलिए नए वीडियो मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।